जीवाजीगंज थाने के खटीकवाड़ा में गुरुवार को एक पति गदर फिल्म का तारा सिंह बन गया। मायके वालों के पास बंधक पत्नी को ले जाने के लिए वो अपने साथियों के साथ बंदूक लेकर ससुराल पहुंचा और पत्नी को उठा ले गया। पत्नी के परिवार वाले बस देखते रह गए। बाद में वो पुलिस थाने पहुंचे और युवक के खिलाफ शिकायती आवेदन दिया। इस कहानी को समझने के लिए आपको करीब दो महीने पीछे जाना होगा। देवास की भवानी सागर कॉलोनी में रहने वाले Aakash Sangate ने पार्श्वनाथ सिटी में रहने वाले पटवारी नरेंद्र बोरीवाल की बेटी रितिका से प्रेम विवाह किया था। आर्य समाज इंदौर में हुए विवाह का प्रमाण पत्र आकाश ने नागझिरी थाने में दिया था। तब Aakash Sangate ने नागझिरी थाना प्रभारी विक्रम सिंह इनवे पर आरोप लगाया था कि उन्होंने उसकी पत्नी को दबाव में आकर मायके वालों को सौंप दिया और मुझे झूठे केस में फंसाने की धमकी देकर अस्सी हजार रुपए वसूल लिए। एमबीए पास पत्नी को हासिल करने के लिए आकाश ने एसपी से लेकर आईजी तक का दरवाजा खटखटाया और कहीं से भी जब आकाश को मदद नहीं मिली तो फिर वो गदर फिल्म का तारा सिंह यानी सन्नी देओल बन गया। जी हाँ, वही तारा सिंह जो मायके में बंधन अपनी पत्नी को छुड़ाने के लिए पाकिस्तान चला जाता है और वहां से अमीषा पटेल को ले आता है। गुरुवार शाम पांच बजे Aakash Sangate निकास चौराहा स्थित अपने साथी आकाश लश्करी, सोनू सोनाने और अन्य साथियों के साथ खटीकवाड़ा में नरेंद्र बोरीवाल के घर पहुंचा और वहां से अपनी पत्नी को हथियारों के बल पर उठा ले आया। युवती के पिता नरेंद्र बोरीवाल और मां सुनीता बोरीवाल ने बताया कि आकाश अपने साथियों के साथ घर पर आया और उनकी बेटी को जबरन उठा ले गया। इस दौरान तलवार और हथियारों का खुलकर प्रयोग किया गया। बोरीवाल का कहना है कि आकाश ने उसकी पत्नी सुनीता के सिर पर तलवार भी मारी। बोरीवाल ने पूरी घटना के लिए पुलिस को जिम्मेदार ठहराया है और कहा है कि पुलिसकर्मी रवि ने आकाश के साथ मिलकर साजिश को अंजाम दिया। अब पुलिस में उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, ना उनकी रिपोर्ट लिखी जा रही है और ना ही कोई कार्रवाई की जा रही है। बोरीवाल ने आशंका जताई है कि रितिका को आकाश मार डालेगा।
हाँ सर, आज दिनांक को करीब बारह पाँच बज के बारह मिनट पे Aakash Sangate, पिता वीरेंद्र शांगते, निवासी बयालीस बटा तीन भवानी सागर देवास, उसका एक साथी आकाश लश्करी निकास चौराया और सोनू सोना ने डोमा ने इससे करीब 20-25 लड़के हथियार से लेस होकर आए और मेरी बिटिया को ज़बरदस्ती मेरे किराएदार बबीता और पायल गुप्ता के घर में से प्रवेश करके हथियारों के बल पे मारा, मेरी पत्नी को तलवार मारी, मेरी बेटी मेरी पत्नी के सिर पे तलवार मारी। इसमें पुलिस वाले मिले, इसमें एक रवि सिसोदिया, रवि रविराज सिसोदिया करके कुछ दिन पहले मेरे घर पे कुछ गुंडों को लेके आया था। मेरे घर में दरवाजे पीटे, ताला तोड़ा और मेरे घर की अनर्गल रूप से उन्होंने महिलाओं के साथ छेड़खानी करी।
बहरहाल गदर फिल्म की प्रेम कहानी का सीन रियल में देखकर लोग भौचक हैं। अब देखना ये होगा कि इस मामले में क्या कार्रवाई होती है।